इस वीडियो में हम water resources पढ़ने वाले हैं तो इस chapter में हम पानी की significance के बारे में पढ़ेंगे और distribution के बारे में पढ़ेंगे और पानी की कमी और खारा quality के बारे में पढ़ेंगे फिर पानी के quality को कैसे बढ़ाएं ये पढ़ेंगे और पानी को बचाने के बारे में बढ़ेंगे हमारे अर्थ को कौन unique planet बनाता है हम अर्थ को ज्यादा तर blue planet कहते हैं या watery planet कहते हैं क्योंकि अर्थ एक ऐसा planet है जहां पानी है अर्थ पर पानी सारे forms में present है ocean, seas, lakes, rivers और ponds इन में surface water होता है अर्थ के surface के अंदर rocks के pores यानि छेद में पाया जाने वाला पानी ground water कहलाता है polar region में जहां बहुत ठंड होती है वहाँ पर भी पानी ice sheets के form में होता है और mountain regions में भी ice sheets मिलती है अर्थ पर पानी gaseous form में air में present होता है earth पर पानी life के सारे forms को support करता है पानी बहुत important natural resource है in fact पानी को life का synonymous बताया है अब पानी का significance यानि कि महत्व पढ़ेंग water बहुत precious natural resource है यहाँ बहुत useful है पहला पानी को हम domestic purpose के यह यूज करते हैं जैसे की drinking, cooking, bathing और washing second, lakes और rivers का पानी irrigation के लिए यूज करते हैं तो agriculture के लिए यूज करते हैं wells यानि कुएं और tube wells से underground पानी निकालते हैं और यह underground पानी domestic और agricultural purposes के लिए यूज करते हैं पानी की जरूरत industries में भी यूज होती है industries में machines को cooling और cleaning के लिए पानी यूज किया जाता है जब पानी height से गिरता है जैसे की waterfall या dams में और यह पानी hydro electricity generate किया जाता है coastal regions के climate को moderate करने में large water bodies जैसे seas और oceans मदद करते हैं ocean water में बहुत सारे marine life की variety रहती है जो की बहुत सारे के लिए occupation का source है rivers, seas और oceans ट्रांसपोर्ट का means है और inland और international waterways, trade और commerce का main arteries है plants, soil से पानी अब्जॉब करते हैं animals की body, body weight का water important constituent है precipitation के द्वारा earth पर सारा fresh water provide करने के लिए atmosphere में waterway पर responsible है अब water का distribution पढ़ेंगे earth surface का 2 upon 3 लगभग पार्ट पानी से cover है और इसमें बहुत कम हम actually use कर सकते हैं लगभग 97% पानी तो oceans और seas में हैं यह saline water है, मतलब खारा पानी है और यह लोगों के consumption के लिए सही नहीं है दूसरा 2% पानी ice caps और glaciers के form में है जो की हम use नहीं कर सकते इसलिए सिर्फ 1% earth का पानी human use के लिए fit और available है अब fresh water पढ़ते हैं तो earth पर most valuable natural resources है fresh water, पानी renewable resource है इसका total volume earth लगभग constant है पर इसे conserve और manage करना करने की ज़रूरत है अब water का distribution पढ़ेंगे तो पानी world में unevenly distributed है और ऐसा इसलिए क्योंकि climate conditions अलग-अलग है जहां पर precipitation ज्यादा evaporation से है वहाँ ज्यादा पानी होगा और precipitation ज्यादा है वो regions, equator और south और north 20 degree के latitude के बीच locate होते हैं 20 degree और 40 degree north और south latitude के बीच regions में evaporation में desert की formation होती है अब हम water मिलता कहां है, कहां से है ये देखते हैं तब source पढ़ेंगे प्रेश वार्डर का main source है रिवर्स और लेक्स रिवर्स और लेक्स में rain surface water की तरह इखटा हो जाता है फिर pipes या canals की help से पानी rivers और लेक्स से लिया जाता है बारिश का पानी earth के surface में भी चला जाता है और कुछ हिस्सा जो कुछ हिस्सा होता है वो ground water की तरह एकटा हो जाता है wells और tube wells को ground water को निकालने के लिए यूस किया जाता है earth surface के नीचे earth surface के नीचे ground water के अपर अपर level को water table कहते है water table season wise और place wise अलग अलग होता है अब आगे का chapter हम next video में पढ़ेंगे